सब्सक्राइब करें बोल्ड स्काई यूट्यूब चैनल, बल आइकन को दबाएं और पाएं इंट्रस्टिंग वीडियोज मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई दोस्तों आपने अब तक की ये सुना होगा कि केला खाना हमारी सेहत के लिए बेहत फायदेमद होता है और ये बात बिल्कुल सही भी है एक नॉर्मल इंसान एक दिन में दो या तीन केले आराम से खा सकता है इसमें किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होता लेकिन कुछ कंडिशन्स, कुछ हेल्थ प्रॉब्लम ऐसी होती है जिन में केले का सेवन कम या फिर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और ये हेल्थ प्रॉब्लम किस तरह की है ये आपको जानना बेहत जरूरी है और उमीद करते हैं ये जानना आप भी जाहेंगे तो देर किस बात की चली शुडवात करते हैं और जानते हैं उन हेल्थ प्रॉब्लम को जिन में केले का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए बात करेंगे पहली हेल्थ प्रॉब्लम की डॉक्टर्स का ऐसा मानना है कि केले में ज्यादा कैलोरी, कार्बोहाइडरेट और शुगर होता है इससे उन लोगों को मोटापे की प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ सकती है जो पहले से ही जरूरत से ज्यादा मोटे हैं बात करेंगे दूसरी हेल्थ प्रॉब्लम की अगर किसी व्यक्ति को हाइपर कैलेमिया यानि की ज्यादा पोटेशियम की प्रॉब्लम है तो उन्हें भी केले का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि केले में पोटेशियम ज्यादा होता है ऐसे में इस खास बीमारी में अगर केले का सेवन कर लिया जाए तो हार्ट बीट एंग्जाइटी जैसे प्रॉब्लम हो सकती है बात करेंगे तीसरी प्रॉब्लम की अगर किसी को माईकरीन यानि की सिर्दर्द की प्रॉब्लम हो तो ऐसे में भी केले का सेवन ना करें क्योंकि केले में मौझूद थाइमिन, नामक्तत्व, माइक्रीन और सिर्दर्द की प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है बात करेंगे चौती प्रॉब्लम की जिन लोगों को नियूरोलोजिकल डिसॉडर हो उन लोगों को भी केले का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि केले में विटामिन B6 होता है इसकी ज्यादा मात्रा से नर्व्स डैमिज होने का खत्रा बढ़ सकता है बात करेंगे पांचवी प्रॉब्लम की जिन लोगों को डाइबिटीस की प्रॉब्लम हो उन्हें भी केले से दूर रहना चाहिए क्योंकि केले में गाफी जादा मात्रा में कार्बो हाइडरेट और शूगर होती है इससे बादी में शूगर लेवल पड़ जाता है बात करेंगे छटी प्रॉब्लम की अगर किसी को अलर्जी हो तो ऐसे लोग भी केले का सेवन ना करें क्योंकि केले के कारण कई तरह की अलर्जी बढ़ जाती है बादी में सूजन, चकते, रेडनेस हो सकती है बात करेंगे साथ भी प्रॉब्लम की जिन लोगों को किड्नी से जुड़ी समस्याएं हो उन्हें भी केले का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि केले में मौझूद पोटेश्यम से केड्नी पर ज्यादा लोड पड़ता है और किड्नी की प्रॉब्लम बढ़ सकती है तो ये थी वो एहम हल्थ प्रॉब्लम जिनके होने पर केले का सेवन बिलकुल भी नहीं करना चाहिए उमीद करते हैं केले से जुड़ी ये खास जानकारी आपको बेहत पसंदाई होगी और आप इन प्रॉब्लम का खयाल रखते हुए ही केले का सेवन करेंगे बहुत जिल्द मिलेंगे कुछ और खास जानकारियों के साथ फिलहाल अभी के लिए बोल्ट स्काई में बस इतना है